राजस्थान के अंदर आखिरकार उपचुनाव की तारीख का ऐलान हो चुका है। 13 नवंबर को वोटिंग होगी और 23 नवंबर को काउंटिंग होगी, यानी कि नतीजे सामने आ जाएंगे। जिन सात सीटों पर उपचुनाव है वहां पर है झुंझुनू, रामगढ़ में अलवर, अलवर में रामगढ़, देवली-उनियारा, खींवसर, सलूम्बर, चौरासी डूंगरपुर और एक दौसा में। इन सात सीटों पर राजस्थान के अंदर उपचुनाव होने हैं। ऐसे में अब देखना ये होगा कि जनता किसको वोट देती है, कांग्रेस या बीजेपी। इसके साथ ही अब ये भी जो है, ये जो उपचुनाव है वो बहुत कुछ तक आईना होता है, आईना दिखाता है कि क्या जनता भाजपा के कामकाज से खुश है या नहीं है। अगर सात में से काफ़ी सीटें अगर भाजपा जीतती है तो इसका मतलब उनके भाजपा के कामकाज को, सीएम भजनलाल के कामकाज को जनता पसंद कर रही है, तो फिर वो उनके पक्ष में है, रिजल्ट आते हैं तो। और अगर रिजल्ट नहीं आते हैं तो ये आईना है जो कि जनता दिखाने की कोशिश कर रही है कि जनता उनके कामकाज से खुश नहीं है। जिन सात सीटों पर चुनाव हो रहे हैं उनमें पाँच में जो है लोकसभा, अभी हाल में जब इससे पहले जब लोकसभा चुनाव हुए थे तो जो विधायक है वो एमपी बन गए, सीट खाली हो गई, तो वहाँ पर पाँच है और दो ऐसे विधायक है जिनकी मौत हो गई, उसके बाद वहाँ पर सीटें खाली हो गई है। तो इन सात सीटों पर जो है नतीजे आने वाले हैं। बहुत कुछ साख जो है वो यहाँ पर दाव पे लगने वाली है। अब तक का रिकॉर्ड और ट्रेंड ये कहता है कि उपचुनाव में कांग्रेस भारी रही है बीजेपी के ऊपर, लेकिन इस ट्रेंड को चाहे कि भाजपा जो है वो इसको तोड़ दे। ऐसे में मदन राठौड़ है जो भाजपा के अभी वर्तमान में प्रदेश अध्यक्ष है, उनको नई जिम्मेदारी गई है, दी गई है, तो उन पर एक बड़ा टास्क, एक बड़ा चैलेंज है कि जिस तरह से सात सीटों में से ज़्यादा से ज़्यादा सीट जो है वो भाजपा जीते। इसके अलावा भजनलाल जो मुख्यमंत्री है उन पर और इसके साथ ही कई सारे जो मंत्री है, सारे जो मंत्री है उन पर भी एक बड़ा चैलेंज है, क्योंकि अगर ये सीट सारी जो है या फिर काफ़ी हद तक जो सीट है वो भाजपा जीती है तो सब कुछ मेरे को लगता है कि वो सब कुछ ठीक जो है वो रहने वाला है। अगर जो नतीजे हैं वो उल्टे आते हैं, विपरीत आते हैं, तो संभवतः जो है एक बड़ा बदलाव आने वाले दिनों में उपचुनाव के बाद जो है वो राजस्थान में देखने को मिल सकता है। इसके साथ ही चैलेंज जो है वो कांग्रेस के ऊपर भी है, क्योंकि इन जो सात सीट है, सात सीटों के अंदर लगभग जो है पांच सीट जो है वो कांग्रेस की है, तो कांग्रेस चाहेगी पांच नहीं चार सीटें, तो कांग्रेस चाहेगी वो चार सीट जो है वो रिपीट करे। अगर एक भी सीट जो है कांग्रेस खो देती है तो फिर इसका मतलब जो है कांग्रेस भी अपनी साख नहीं बचा पाई है। तो चैलेंज ऐसा नहीं है कि भाजपा पर ये चैलेंज जो है वो कांग्रेस पर भी है। अब जल्द आने वाले दिनों में जो है कांग्रेस और बीजेपी दोनों एक बड़ी बैठक करेगी और बड़ी बैठक के बाद ये डिसाइड किया जाएगा कि यहाँ पर जो है टिकट किसको दिया जाएगा। फिलहाल अभी कई बड़े दिग्गजों का नाम यहाँ पर चल रहा है कि किसको टिकट देंगे, लेकिन अभी तक डिसाइडेड नहीं हुआ है। आने वाले कुछ दिनों में बैठक होगी, उसके बाद दोनों ही पार्टी डिसाइड करेगी कि वहाँ से चुनाव कौन लड़ेगा। इसके साथ ही जो डूंगरपुर डूंगरपुर की सीट है वो तय मान के चल रहे हैं कि वो जो राजकुमार रौत है, आदिवासी सीट है, तो वहाँ पर उनकी अच्छी खासी पकड़ मानी जाती है। इसके अलावा जो खींवसर की सीट है, हनुमान बेनीवाल की सीट जो सीट मान, मानी जाती है, उस पर भी हनुमान बेनीवाल की भी साख दाव पे लगी कि उसको जो रिपीट करे, वापस से अपने कब्जे में ले। तो इसके साथ ही जिस तरह से पिछले लोकसभा चुनाव में देखा गया था कि 25 में से 12 सीट जो है वो इंडिया गठबंधन और कांग्रेस ने जीती थी और भाजपा की झोली से निकाल ली थी। तो उपचुनाव के नतीजे जो है वो अच्छे नहीं आए थे भाजपा की दृष्टि से, क्योंकि वो लगातार 25 की 25 सीट जीते आई थी, लेकिन इस बार उन्होंने नहीं जीता था। तो ऐसे में वापस से ऐसा कुछ ना हो, इसलिए भाजपा जो है एक के बाद एक बड़ी मैराथन जो बैठक है वो कर रहे हैं। और पिछले लोकसभा चुनाव में किन वजह से हार हुई उनको साधने की कोशिश की जा रही है, जातिकरण समीकरण साधने की कोशिश की की जा रही है, क्षेत्रवाद जो है वो देखा जा रहा है। तो भाजपा जो है पूरी तरह से तैयार है और इसके अलावा कांग्रेस भी तैयार है। लेकिन जो गठबंधन की बात जो लोकसभा चुनाव में देखा गया था, इंडिया गठबंधन, इस बार संकेत मिले कि राजकुमार रौत ने संकेत दिए, हनुमान बेनीवाल ने संकेत दिए कि इस बार जो है इंडिया गठबंधन उनका नहीं होगा, यानी कि कांग्रेस अपने स्तर पर चुनाव लड़ेगी और बीएपी पार्टी और आरएलपी पार्टी भी अपने स्तर पर चुनाव लड़ेगी। अब जब 23 नवंबर आएगा तब ये डिसाइडेड हो जाएगा कि इन उपचुनावों का जो बादशाह है वो कौन होगा। भाजपा चाहेगी कि सात में से लगभग चार से पाँच सीट जीते, कांग्रेस भी चाहेगी वो भी ज़्यादा से ज़्यादा सीट जीते, लेकिन होगा क्या वो जनता जानती है, वो जनता डिसाइड करेगी जब वोटिंग होगी और जब रिजल्ट आएंगे, जब वो सबके सामने होगा। अब देखने वाली बात ये होगी कि इस उपचुनाव में आखिर ऊँट किस और करवट बदलता है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा की साख जो है वो पूरी दाव पर लगी हुई है। मान के चलिए उपचुनाव के नतीजे अगर पक्ष में आते हैं भाजपा के तब तो ठीक है, और पक्ष में नहीं आते हैं तो आने वाले दिनों में राजस्थान में बहुत बड़ा बदलाव जो है वो देखने को मिल सकता है। कई सारे मंत्रियों की छुट्टी भी हो सकती है और नयों को यहाँ पर मौका दिया जा सकता है। बस इंतज़ार किया जा रहा है उपचुनाव और उसके नतीजों का, क्योंकि ये वही टीम है जो अभी जो मंत्री है, जो अभी सीएम है, ये वही टीम है जिनके नेतृत्व में ही जो लोकसभा चुनाव है वो लड़ा गया था, लेकिन 12 की 12 सीटें जो भाजपा है वो हार गई थी। लेकिन अब दूसरा टास्क, दूसरी जिम्मेदारी आई है उपचुनाव। अब देखना ये होगा कि उपचुनाव में भाजपा कितना परफॉर्मेंस देती है, क्या कुछ उनके पक्ष में रिजल्ट रहता है, और इसके साथ ही कांग्रेस जो है वो आ, कितना जो है जनता के बीच में जाती है, कितना जनता को अपने पक्ष में कर पाती है। ये जो रिजल्ट है वो बहुत हद तक आईना है, वो दिखा देंगे कि इन लगभग आठ नौ या एक साल के अंदर भाजपा के कितने कामकाज से जनता खुश है या नहीं है। सहयोगी गोविंदा के साथ दीपक चावला, इंडिया डेली, जयपुर।